Hello everyone, cooking food with Smita में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ हेल्दी और टेस्टी पालक और बेसन की सब्जी। ये हेल्दी होने के साथ साथ खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पालक की सब्जी बनाने के लिए ये मैंने 300 ग्राम पालक ले ली है। ये मैंने ताज़ी पालक ली है और मैं इसको डंठल समेत इस्तेमाल करूँगी। तो चलिए इसको पहले उबाल लेते हैं। पालक को उबालने के लिए ये मैंने दो ग्लास पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। अब मैं सारी पालक इसमें डाल देती हूँ और लगभग दो मिनट तक इसको पका लेती हूँ। मुझे दो मिनट से ज़्यादा इसको बॉयल नहीं करना है। तो लीजिए, अब मैं पालक को ढक के रख देती हूँ जिससे पालक अच्छे से उबल जाए। तो चलिए दो मिनट हो चुके हैं और पालक भी अच्छे से उबल चुकी है। इसको मैं निकाल लेती हूँ। इससे ज़्यादा मुझे इसको ओवर कुक नहीं करना है। अब मैं पालक को अच्छे से ठंडा कर लेती हूँ। इसके लिए आप चाहें तो ठंडे पानी से भी इसको धुल सकते हैं और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो मैं इस तरह से चम्मच से दबाते हुए इसका सारा पानी निकाल लेती हूँ और जब ये अच्छे से ठंडी हो जाए तो एक मिक्सी के जार में डालकर इसका पेस्ट बना लेना है। पालक में पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो देखिए, मैंने पालक को मिक्सी के जार में डालकर एक स्मूथ सा पेस्ट बना लिया है। अब मैं एक बड़ा बर्तन ले लेती हूँ और सारी पालक को उसमें डाल देती हूँ। अब हमें पालक के पेस्ट में कुछ मसाले डालने हैं। तो ये मैंने आधा चम्मच नमक डाल दिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है और आधा चम्मच धनिया पाउडर डाला है। और अब हमें इसमें डाल देना है थोड़ा सा हींग। हींग डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन, जिसको हमें हाथों से क्रश करके डाल देना है। अजवाइन से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और डाइजेशन सिस्टम भी बहुत ही अच्छा रहेगा। तो अब मैं इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। तो चलिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब हम इसमें बेसन डाल डालकर एक सॉफ्ट सा आटा लगा लेंगे। थोड़ा थोड़ा बेसन डालकर ही आटा लगाना है। तो देखिए हमें इसी तरह से थोड़ा थोड़ा बेसन डालते जाना है। जितनी बेसन की हमें ज़रूरत लगेगी उतना ही बेसन इसमें डालना है और बहुत ही सॉफ्ट सा आटा लगा लेना है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच तेल। तेल डालने से जो बेसन लगेगा वो बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। तो चलिए बेसन लगकर तैयार है। अब मैं हाथों में थोड़ा सा तेल ले लेती हूँ जिससे ये आटा चिपके ना, और मैं इसकी एक छोटी सी लोई लेकर इसका एक पेड़ा बना लेती हूँ और इसको एक पूड़ी जैसा बेल लेती हूँ। जैसे नॉर्मल घरों में रोटियाँ बनाते हैं ना, बस उसी तरह की मुझे इसकी एक रोटी बना लेनी है। तो देखिए मैंने एक पतली सी रोटी बनाकर तैयार कर ली है। अब मैं इसको हाथों से रोल करूँगी। मुझे इसको बहुत ही हल्के हाथ से रोल करना है और इसके किनारे पर पानी लगा देना है जिससे ये रोल खुले ना। तो देखिए मेरा रोल बनकर तैयार है। इसी तरह से मुझे सारे रोल बना लेने हैं। इतने आटे में लगभग मैंने नौ रोल बना लिए हैं। अब मैं इनको बॉयल करूँगी। तो ये मैंने तीन गिलास पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। जब पानी में अच्छे से बॉयल आ जाए तो मुझे अपने सारे लौग पानी में डाल देने हैं और लगभग पाँच मिनट तक इनको पका लेना है। तो मैं इनको ढककर पकाऊंगी। मैंने सारे रोल इसमें डाल दिए हैं। अब मैं कढ़ाई को ढक देती हूँ और लगभग पाँच मिनट बाद देखूँगी। देखिए लौग अच्छे से पक चुके हैं, सारे लौग ऊपर आ गए हैं। अब मैं लौग को निकाल लेती हूँ और जो ये पानी है इसको हमें फेंकना नहीं है। इस पानी को मैं ग्रेवी में इस्तेमाल करूँगी। तो इसी तरह से मुझे सारे लौग अच्छे से निकाल लेने हैं और इनको ठंडा होने के बाद ही हमें काटना है। तो चलिए मैंने सारे लौग निकाल लिए हैं। तो इनको ठंडा हो जाने देते हैं और इसके बाद हम इनको काट लेंगे। तो देखिए लौग ठंडे हो चुके हैं। अब मैं एक लौग लेकर इसको एक एक इंच के टुकड़ों में काटूंगी। आप चाहें तो इसको थोड़ा लंबा या छोटा भी कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने सारे लौग काट कर तैयार कर लिए हैं। देखिए कितने लेयर्ड लौग बन के तैयार हुए हैं। इसमें अच्छे से ग्रेवी भर जाएगी। तो चलिए अब हम ग्रेवी बनाने की तैयारी करते हैं। तो ये मैंने एक कढ़ाई ले ली है, उसमें एक बड़ा चम्मच भर के तेल डाल दिया है। अब हमें उसमें डाल देना है दो तेज पत्ता, दो साबुत लाल मिर्च, एक बड़ी इलायची और दालचीनी का टुकड़ा। इन सारी चीज़ों को डालकर अच्छे से चला देना है। ये मैंने दो प्याज जिसको बारीक काट लिया था उसको डाल दिया है और थोड़ी देर तक इसको लो मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। जब थोड़ा सा प्याज भुन जाए तो उसमें आधा चम्मच हमें जीरा डाल देना है और जीरा को भी थोड़ा सा भून लेते हैं।
अब हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच भर के लहसुन और अदरक का पेस्ट। इसको भी डालकर अच्छे से चला लेते हैं, जिससे इसका कच्चापन दूर हो जाए। और इसको भी इसी तरह से हमें एक से दो मिनट तक अच्छे से भून लेना है। तो अदरक और लहसुन का पेस्ट भी अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं दो प्याज का पेस्ट। इसको भी लगभग तीन से चार मिनट तक अच्छे से भून लेते हैं। इससे ग्रेवी बहुत ही अच्छी और टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो दो से तीन मिनट हो चुके हैं, प्याज भुन चुका है। अब हमें इसमें डाल देना है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हींग। इन सब चीज़ों को डालकर हमें अच्छे से मिक्स कर देना है और लगभग चार से पाँच मिनट तक इसको भून लेना है। तो देखिए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं, प्याज और सारे मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं टमाटर का पेस्ट। ये मैंने तीन टमाटर का पेस्ट लिया है। इसको भी डालकर अच्छे से चला देते हैं और थोड़ी देर के लिए इसको भी हम ढककर पकाएंगे। लगभग हम इसको चार से पाँच मिनट तक ढककर पकाएंगे। तो देखिए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और ग्रेवी ने तेल छोड़ दिया है। बहुत ही अच्छी ग्रेवी बनकर तैयार हुई है। अब हम इसमें डाल देंगे जिसमें मैंने लौंग उबाले थे वो वाला पानी और इसको अच्छे से चला देते हैं। अगर आपको और पानी की ज़रूरत हो तो आप इसमें उबला हुआ पानी डालिए, मुझे इससे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। अब हमें इसमें डाल देना है स्वादानुसार नमक और इसको थोड़ी देर के लिए हम ढककर पकाएंगे, जिससे नमक ग्रेवी में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए थोड़ी देर बाद अच्छे से उबाल आ चुका है। इसको अब हम चलाएंगे और जो हमने पालक और बेसन के रोल बनाकर तैयार किए थे वो भी इसमें ऐड कर देंगे। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होगी। तो अब इसको भी हम तीन से चार मिनट तक ढककर पका लेते हैं। तीन से चार मिनट बाद हमारी सब्जी बनकर तैयार है। अब हम इसमें डाल देते हैं कटी हुई हरी धनिया पत्ती। देखिए कितनी बढ़िया सब्जी लग रही है और ज़्यादा मसालों की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। जो रोज़ के मसाले हैं उनसे ही हमने इतनी टेस्टी सब्जी बनाकर तैयार करी है। इसको एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो कैसी लगी आपको हमारी ये सब्जी की रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चाहे बच्चे हों या बड़े, सब लोग ये पालक की सब्जी खाना शुरू कर देंगे और आज से ये सबकी फेवरेट सब्जी बन जाएगी। तो आपको अगर वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।